नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। छत्तीसगढ़ के गौरेला पेंड्रा मरवाही के स्वास्थ्य विभाग में विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। तो इन पदों के लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, शैक्षणिक योग्यता क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, मासिक वेतन कितना दिया जाएगा, और वीडियो के अंत में आप लोगों को बताने वाला हूँ जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन विज्ञापन है वो आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो, विज्ञापन जारी किया गया है मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला गौरेला पेंड्रा मरवाही छत्तीसगढ़ के द्वारा, जिसके अंतर्गत स्वास्थ्य विभाग में विभिन्न पदों पर भर्ती किया जाना है। इच्छुक आवेदक अगर आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन पत्र के साथ समस्त दस्तावेज डॉक्यूमेंट को कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला सहकारी केंद्रीय बैंक परिसर गौरेला पेंड्रा मरवाही छत्तीसगढ़ के नाम से दिनांक 20 नवंबर 2021 शाम 5 बजे तक रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। निर्धारित तिथि के बाद अगर आप लोग आवेदन करते हो तो आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा। आप लोग यहाँ पद का नाम देख सकते हो, फिजियोथेरेपिस्ट के एक पद पर भर्ती किया जाएगा। वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या आप लोग यहाँ देख सकते हो। मासिक वेतन दिया जाएगा सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बैचलर डिग्री इन फिजियोथेरेपी से। एनएम के लिए पदों की संख्या एक है। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास, इसी के साथ एनएम कोर्स पास होना चाहिए और लाइव रजिस्ट्रेशन होना चाहिए छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल से। मासिक वेतन दिया जाएगा बारह हज़ार रुपये। नर्सिंग ऑफिसर के टोटल 21 पदों पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बीएससी नर्सिंग या फिर जीएनएम कोर्स पास होना चाहिए। मासिक वेतन दिया जाएगा सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये। स्टाफ नर्स के लिए टोटल एक पदों पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता आप लोग देख सकते हो सेम है। मासिक वेतन दिया जाएगा सोलह हज़ार रुपये। एनएम के लिए टोटल दो पदों पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास, इसी के साथ एनएम कोर्स पास होना चाहिए और लाइव रजिस्ट्रेशन होना चाहिए छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल से। मासिक वेतन दिया जाएगा बारह हज़ार रुपये। ओटी टेक्नीशियन के लिए पदों की संख्या एक है। मासिक वेतन दिया जाएगा चौदह हज़ार रुपये। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स से। इसी के साथ लाइव रजिस्ट्रेशन होना चाहिए छत्तीसगढ़ पैरामेडिकल काउंसिल से। डेंटल असिस्टेंट के लिए पदों की संख्या एक है। शैक्षणिक योग्यता आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। मासिक वेतन दिया जाएगा बारह हज़ार रुपये। सेक्रेटरियल असिस्टेंट के लिए टोटल एक पद पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बीसीए मिनिमम 50 प्रतिशत अंकों के साथ, इसी के साथ एक वर्ष का कंप्यूटर कोर्स किया हुआ होना चाहिए। मासिक वेतन दिया जाएगा तेरह हज़ार छः सौ पचास रुपये। सेक्रेटरियल असिस्टेंट डीपीएमयू के लिए तीन पदों पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता सेम है, आप लोग यहाँ देख सकते हो। मासिक वेतन दिया जाएगा तेरह हज़ार छः सौ पचास रुपये। सेक्रेटरियल असिस्टेंट एनपीसीडीसीएस में एक पद पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता सेम है और मासिक वेतन भी सेम है, आप लोग यहाँ देख सकते हो।
असिस्टेंट अकाउंटेंट के लिए टोटल एक पद पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बी कॉम मिनिमम पचपन प्रतिशत अंकों के साथ में। इसी के साथ एक साल का कंप्यूटर डिप्लोमा कोर्स किया हुआ होना चाहिए और टेली का नॉलेज होना चाहिए। मासिक वेतन दिया जाएगा अट्ठारह हजार रुपये। डिस्ट्रिक्ट डाटा असिस्टेंट के एक पद पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बीएससी कंप्यूटर साइंस से रेगुलर किया हुआ होना चाहिए या फिर सीए में मिनिमम पचपन प्रतिशत अंकों के साथ पास होना चाहिए। मासिक वेतन दिया जाएगा अट्ठारह हजार रुपये। एमओआईयूएस के एक पद पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता देख सकते हो आप लोग क्या मांगा गया है। मासिक वेतन दिया जाएगा पच्चीस हजार रुपये। डेंटल सर्जन के टोटल एक पद पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी या फिर मास्टर इन डेंटल सर्जरी से। मासिक वेतन दिया जाएगा पच्चीस हजार रुपये। दोस्तों टोटल सैंतीस पदों पर भर्ती किया जाएगा। आप लोग यहाँ वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या देख सकते हो। दोस्तों आप लोग यहाँ 1.13 पढ़ सकते हो जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रत्येक पद के आवेदन पत्र के साथ निर्धारित आवेदन शुल्क राष्ट्रीयकृत बैंक के द्वारा के नाम से जारी डीडी बनाकर आवेदन पत्र के साथ संलग्न करना अनिवार्य होगा। आवेदन शुल्क का विवरण निम्न प्रकार है। जिन पदों के लिए मासिक वेतन पच्चीस हजार से कम है उनके लिए आवेदन शुल्क सौ रुपये लगेगा और जिन पदों के लिए मासिक वेतन पच्चीस हजार से अधिक दिया जाएगा उसके लिए आवेदन शुल्क दो सौ रुपये दिया जाएगा। आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो विकलांग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिला के लिए आवेदन शुल्क सौ रुपये लगेगा, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो सौ रुपये और अनारक्षित वर्ग के लिए तीन सौ रुपये आवेदन शुल्क लगेगा। आवेदक की उम्र एक जनवरी 2021 को न्यूनतम 18 वर्ष होना चाहिए जब भी आप लोग इन पदों के लिए आवेदन करें। दोस्तों अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो आप लोग यहाँ देख सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया गया है। यहाँ पर जाकर आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन विज्ञापन डाउनलोड कर सकते हो, या तो मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाकर डाउनलोड करके देख सकते हो। इसी विज्ञापन के नीचे जो आवेदन पत्र का प्रारूप है वो संलग्न है, अटैच है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इसे अच्छे से पढ़ने के बाद ही आप लोग इन पदों के लिए आवेदन करें। इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।